सन फार्मा भारत की सबसे बड़ी फार्मसोटिकल कंपनी और दुनिया की चोती सबसे बड़ी फार्मसोटिकल कंपनी में शामिल है सन फार्मा जेनरिक मेडिसिन्स प्रड्यूस करती है और दिलिफ शांग भी सन फार्मा के फाउंडर और सीओ हैं दिलीव शांगवी 2015 में इंडिया के रिचेश्ट मैं थे और 2016 में उन्हें पत्मशिरी से नवाजा गया था दिलीव शांगवी जी का जनम गुजरात के छोटे से इलाके अमरेली में हुआ था उन्होंने बैचलर्स ओफ कॉमर्स की थी उनिवर्सिटी ओफ कलकता से उनके पीताजी होलसेल जनरिक ट्रग का बिजनेस करते थे और उनके पीताजी के सा attractive वे उनकी हलब किया करते थे एक दिन जब दिलीव शांगवी जी अपने पीता के साथ उनकी मदद कर रहे थे उनके बिजनस में तो उन्हों ने सोचा कि क्यों न हम एक होल सेल की वजाए अपनी खुद की मैनिफेक्ट्रिंग करें हम अपने खुद के प्रडक्स बनाए इस थोड़ के आते ही उन्होंने मैनिफेक्ट्रिंग कंपनी की शुरुआत की 1982 में 10,000 रुपे लेकर वो घर से निकल पड़े और मुंबई में उन्होंने सन फार्मा के शुरुआत की पहले उन्होंने साइकेट्रि ड्रग्स से शुरुआत की थी साइकेट्रिक ड्रग्स की उन्होंने मैनिफेक्ट्रिंग शुरु की थी 1987 के अदर उन्होंने कार्डियोलोजी और 1989 के अदर उन्होंने गैस्ट्रो इंटेरोलोजी के प्रड़क्ट्स भी बनाने शुरू कर दिये थे आज सनफार्मा मार्केट लिडर है साइकेटरिक, नियूरलोजी, कार्डियोलोजी और और्थोपैडिक्स के प्रड़क्ट में कंपनी लोस में जा रही है तो उन्हें अपना बिजनेस मैंड यूज करके उस कंपनी को खरीदने की कोशिश की वर दिलिफ शांगवी जी का इडिसिजन काफी जादा अच्छा था क्योंकि वो चाहते थे कि इंडिया के साथ सथ अब हमारी सन फार्मा अमेरिका के अंदर भी म बढ़ाते चले गए दो हजार चोदं मिए्ट्छ सप्स्थ अब्स ना इंडिया की लारज़ेस्ट और गलोबल नेवल फूर्थ लार्ज़ेस्ट फॉर्मस्ट्रक पंपनी बन चुकी थी ब्लूबाइट दी के के संफार्मा इस समय सेकिंड मोश्ट रप्रतिटीट 4.4 billion dollar का revenue generate किया था और ये एक record था गुजरात के एक चोटे से इलाके से लेकर इंडिया की most reputed brand में शामिल होना ये जर्णी अपने आप में ही एक खास बात है और अगर आपको दोस्तोरी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ जो कि फार्मेस्टी की फिल्ड से जुड़े हैं ताकि उन्हें भी पता लगे कि सन फार्मा की शुरुआत कैसे है और सन फार्मा आज के समय पर कितनी बड़ी कंपनी है दोस्तों कर आपने चैनल कब तर सब्सक्राइब नहीं है क्या सब्सक्राइब भी कर लिए क्योंकि आशी नोलजिबल कॉन्टेंट हमारी चैनल के उपर आता रहेगा तब तक के लिए धन्यवाद